दोस्तों, आज 5 जुलाई शुक्रवार आषाढ़ अमावस्या की तिथि की रात बस चुपचाप कर लेना एक मुट्ठी नमक वाला प्राचीन काल के समय का महा उपाय तुरंत ही जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी। आपको मुक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर, आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सनातन धर्म में एक वर्ष में बारह अमावस्या तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व आज की आषाढ़ अमावस्या तिथि का माना जाता है, क्योंकि दोस्तों इस दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि आषाढ़ अमावस्या तिथि के दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। वेद पुराणों में तो यहां तक वर्णित है कि आज की आषाढ़ अमावस्या तिथि मनोकामना पूरी करने वाली अमावस्या तिथि होती है। यानी कि दोस्तों, इस दिन जो भी व्यक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करता है, उस व्यक्ति की जो भी मनोकामना होती है वह एक ही दिन की पूजा पाठ से पूरी हो जाती है। दूसरी तरफ शास्त्रों में वर्णित है कि अगर आप आज आषाढ़ अमावस्या तिथि के दिन विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं तो आपको साल भर की बारह अमावस्या तिथि की पूजा का लाभ एक ही दिन की पूजा से मिल जाता है। इसीलिए दोस्तों, आज के आषाढ़ अमावस्या तिथि को हमारे हिंदू धर्म में सबसे सर्वश्रेष्ठ पूर्णिमा तिथि माना जाता है। दोस्तों, आज 5 जुलाई वाली आषाढ़ अमावस्या तिथि के बारे में हिंदू पंचांग में बताया जा रहा है कि आज की अमावस्या तिथि का समय पूरे 140 वर्षों बाद आया है और आज के दिन 24 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। और अगर आज अमावस्या तिथि के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में सोकर उठे हैं, पूरे दिन का व्रत रखते हैं, पूरे दिन भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं, तो न केवल आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा, बल्कि आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी, आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाएंगे, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। लेकिन दोस्तों, अगर किसी कारणवश अगर आप आज आषाढ़ अमावस्या तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में सोकर नहीं उठ पाए हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, पूरे दिन विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप आज के दिन चुपचाप तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार एक मुट्ठी नमक का उपाय विधि विधान से तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने भर से आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाएगा, बल्कि इस उपाय को करने के बाद आपकी कोई भी मनोकामना हो। मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएंगे। भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी। और इतना ही उपाय करने से मानकर चलिए हमेशा भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान आप पर और आपके परिवार पर बना रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक मुट्ठी नमक का उपाय करके आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, जो नमक होता है वह शुक्र ग्रह का कारक होता है। अगर आप शुक्र ग्रह के बारे में नहीं जानते हैं तो शुक्र ग्रह एक व्यक्ति के जीवन के धन और संपदा से जुड़ा होता है। जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। दूसरी तरफ शास्त्रों में वर्णित है कि अगर नमक का उपाय भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा में किया जाए तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है, क्योंकि दोस्तों नमक में नकारात्मक शक्तियों को खत्म करने की अलौकिक शक्तियां होती हैं। इसीलिए आपने देखा भी होगा, जब भी आपके घर पर कोई तांत्रिक आता है, एस्ट्रोलॉजर आता है, तो वह हमेशा अपने साथ एक मुट्ठी नमक जरूर रखता है। क्योंकि दोस्तों नमक का उपाय सही दिन पर, सही मुहूर्त पर विधि विधान से किया जाए तो उस उपाय को पलट करके एक व्यक्ति को लाभ अवश्य ही मिलता है। और अगर आपने सिर्फ आज आषाढ़ अमावस्या तिथि के दिन नमक का उपाय विधि विधान से तंत्र शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कर लिया, जिसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने भर से तुरंत ही आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद वरदान मिल जाएगा और आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। एक ही दिन के उपाय से आपकी जो भी मनोकामना होगी वह अवश्य ही पूरी हो जाएगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय भगवान विष्णु जी की, जय माता लक्ष्मी जी की। सबसे पहला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके राहु केतु की दशा हमेशा अच्छी बनी रहे। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लें, उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचे, आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाए। तो दोस्तों, एक बात को समझ लीजिए, एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहु केतु का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है और अगर आप वह उपाय कर लेते हैं जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद मिल जाएगा। तो बस आपको आज आषाढ़ अमावस्या की रात्रि को अच्छे तरीके से नहा लेना है और अपने पूजा घर पर जाना है, जहां भी भगवान विष्णु जी की कला चित्र रखी हो, आपको एक पीला कपड़ा बिछाना है और उस पर एक मुट्ठी नमक रखकर उसकी पोटली बना लेनी है। फिर आपको पूजा घर पर एक घी का दीपक जलाना है, पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नम। हम फिर से रिपीट करते रहे दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नम। अब आपको इस पोटली को ले जाना है, अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने आज आषाढ़ अमावस्या तिथि की रात्रि को कर लिया तो यह पोटली भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद हमेशा आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपके राहु केतु की दशा अच्छी रहेगी, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में करियर कारोबार में आपको उन्नति देखने को मिलेगी। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस साल आप करोड़पति बन जाएं, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाए, आपके जीवन में इतना धन आए फिर आपको धन की कमी ना हो, तो सिर्फ आपको यह करना है कि आज आषाढ़ अमावस्या की रात्रि को आपको एक नमक का डिब्बा लेना है और दो इलायची लेनी है, क्योंकि दोस्तों जो इलायची होती है वह शुक्र ग्रह का कारक होती है। शुक्र ग्रह धन और संपदा का ग्रह होता है। शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। इलायची जब भी माता लक्ष्मी जी की पूजा में इस्तेमाल की जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। आपको अपने घर के पूजा घर पर जाना है, जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो, नमक के डिब्बे को और दो इलायची को अपने हाथ में आपको पकड़ डी एचना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नम। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नम। अब इस दो इलायची को आपको नमक के डिब्बे में डाल देना है और इस नमक के डिब्बे को तुरंत ले जाना है आपको और अपनी अलमारी में, तिजोरी में, जहां पर आप अपना पैसा रुपया सोना चांदी रखते हैं वहां पर रख देना है।
सिर्फ इतना उपाय अगर आपने आज आषाढ़ अमावस्या की रात्रि को तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लिया तो यह नमक का डिब्बा माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगा, जिसके बाद आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चलाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएंगे। आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। और मानकर चलिए दोस्तों, आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे हैं, आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, आपके घर पर कभी भी कोई भी परेशानी न आए, आपके घर के लोग एक दूसरे के साथ मिलकर रहे हैं, तो बस एक काम कीजिएगा कि आज आषाढ़ अमावस्या के दिन आपको अपने घर पर ग्यारह रोटियां बनवा लेनी है। हर रोटी पर थोड़ा सा सफेद नमक रख देना है और किसी भी गाय को अपने हाथों से इस ग्यारह रोटी को आपको खिला देना है। एक गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय के गोबर में माता लक्ष्मी जी का वास होता है। खुद भगवान श्री कृष्ण, जो भगवान विष्णु जी का अवतार थे, वह सबसे बड़े गौ सेवक थे और वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि आषाढ़ अमावस्या तिथि के दिन कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी गाय को ग्यारह रोटी अपने हाथों से खिला देता है, उस व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल जाता है। उस व्यक्ति के जीवन में उसको सुख, समृद्धि, धन, दौलत, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, साल की सबसे बड़ी अमावस्या आषाढ़ अमावस्या 5 जुलाई दिन शुक्रवार को है और यह दिन बहुत ही दुर्लभ और खास माना जा रहा है। दोस्तों, अगर आप इस दिन घर में राखी झाड़ू के नीचे ये एक गुप्त चीज दबा देते हैं तो आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, आपको बताते चले, अमावस्या पितरों की उपासना अतिथि मानी जाती है। आषाढ़ अमावस्या का अद्भुत संयोग जीवन की हर मनोकामनाओं को पूरा कर सकता है। इस दिन उपवास रखकर शिवाजी की पूजा और मंत्र जब किया जाए तो आर्थिक और पारिवारिक समस्याएं दूर हो जाती हैं। इस दिन भोलेनाथ की पूजा उपासना से विशेष लाभ लिया जा सकता है। अमावस्या के दिन शिवाजी की पूजा प्रदोष काल में करना सर्वोत्तम होता है। दोस्तों, इस दिन दान, ध्यान और स्नान का विशेष महत्व है। और दोस्तों, यदि आप भी महादेव की कृपा अपने जीवन में पन चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है। आज हम आपको झाड़ू के कुछ ऐसे खास उपाय बताएंगे जिनको अगर आप करते हैं तो माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको धनवान बने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, झाड़ू का हम आपको वह नियम बताने वाले हैं जिससे आपको पता चलेगा कि झाड़ू को किस दिशा में रखना शुभ होता है, झाड़ू कब बदलना चाहिए, झाड़ू को लेकर आपको ऐसी कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए जो वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है, वरना आपके जीवन में आपको गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, एक बात ध्यान रखिएगा, झाड़ू का सीधा तात्पर्य और सीधा संबंध माता लक्ष्मी जी से होता है। किसी भी व्यक्ति ने अगर झाड़ू का सही उपाय सीख लिया और झाड़ू का सही तरीके से उपाय कर लिया जो हमारे वास्तुशास्त्र में, धर्मशास्त्र में लिखा हुआ है, तो मां के चलिए आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। दोस्तों, आप एक बात जान लीजिए कि हर कोई जानता है झाड़ू को कभी भी रात में नहीं लगाना चाहिए, लेकिन हमारे हिंदू शास्त्रों में कुछ लेख लिखे हुए हैं झाड़ू को लेकर कि मतलब झाड़ू लगाने के शुभ मुहूर्त कब है, झाड़ू कौन से समय पर लगानी चाहिए जिससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा आए, आपके घर की जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म हो जाए। दोस्तों, जैसा हमने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, झाड़ू का सीधा संबंध माता लक्ष्मी जी से होता है। कहां गया है? माता लक्ष्मी जी को झाड़ू बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है। अगर कोई भी व्यक्ति ठीक तरीके से झाड़ू का प्रयोग कर रहा है तो निश्चित रूप से उसको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। उसे व्यक्ति के जीवन कल में कभी भी धन संबंधित परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में घर को मंदिर माना जाता है, इसीलिए कहा गया है कि हमें अपने घर को साफ सुथरा रखना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि अगर हम प्रतिदिन साफ सफाई करते हैं तो हमारे घर पर माता लक्ष्मी जी वास करने आई है। अगर हमारे घर में रोज साफ सफाई हो रही है तो हमारे घर में कभी भी गरीबी, दरिद्रता, परेशानी नहीं आएगी। वहीं दूसरी तरफ अगर हमारे घर में साफ सफाई नहीं होती है, हमारा घर गंदा पड़ा राहत है, तो हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। हमारे घर में गरीबी, दरिद्रता ए जाती है और वास करने लगती है, जिससे हमारे घर की बरकत रुक जाती है। दोस्तों, आज एक बात आप जान लीजिए, जब भी आप रात में सोने जाते हैं तो एक बात का ध्यान रखिएगा, रात्रि के समय ही आपके घर में नकारात्मक शक्तियां, कल जादू, काली शक्तियां प्रवेश कर जाती हैं। लेकिन अगर आप लोग वास्तुशास्त्र के हिसाब से प्रतिदिन झाड़ू लगा रहे हैं और सही मुहूर्त पर लगा रहे हैं, तो कोई भी शक्ति जो आपके घर पर रात में प्रवेश की है वह आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएगी। दोस्तों, बहुत ध्यान दीजिएगा जो आपको हम बताने जा रहे हैं। वास्तुशास्त्र के अध्याय नंबर इकहत्तर में साफ साफ लिखा हुआ है, जब भी सूर्योदय होता है तो आपको सूर्यदेव के बाद तुरंत ही झाड़ू लगा लेना चाहिए।
अगर आप सूर्योदय के बाद झाड़ू लगाते हैं तो आपके घर की जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं वह आपके घर से चली जाती है। आपके घर पर सकारात्मक शक्तियां का वास हो जाता है। खाने का तात्पर्य है दोस्तों की हमारे वास्तुशास्त्र के हिसाब से जो सबसे अच्छा समय झाड़ू लगाने का होता है वह सुबह के वक्त सूर्योदय के बाद का होता है। लेकिन किसी कारणवश हम झाड़ू नहीं लगा पाते हैं, तो दोपहर से पहले अगर आप झाड़ू लगा लेते हैं तो यह बहुत ही ज्यादा शुभ है। इससे होता यह है कि माता लक्ष्मी जी अवश्य ही आपके घर पर वास करने आई है। एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, झाड़ू को लेकर वास्तुशास्त्र धर्मशास्त्र में कुछ ऐसे नियम बताए गए हैं जिसका अगर आप पालनपुर करते हैं तो निश्चित रूप से आपको माता लक्ष्मी जी की कृपा मिलेगी। आपके जीवन कल में किसी भी तरीके की जो परेशानियां हैं वह अपने आप खत्म हो जाएगी। दोस्तों, झाड़ू एक बहुत ही आम सी चीज है। ये एक ऐसी चीज है जो हर घर में मिल जाती है और हर घर में इसका उपयोग होता ही होता है। लेकिन कई लोगों को और मैक्सिमम लोगों को झाड़ू के नियम पता ही नहीं है, जिसकी वजह से वह जान अनजाने ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो जाती है। आपके पास पहले पैसा ए रहा था, वह पैसा आना बैंड हो गया है, तो इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है? जरूर आपने ऐसी कोई गलती कर दी है जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो गई है, और उसका एक मुख्य कारण हो सकता है कि आप झाड़ू का उसे तरीके से पालनपुर नहीं करते हैं, झाड़ू का उसे प्रकार से प्रयोग नहीं कर रहे हैं। जी प्रकार से वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है दोस्तों, अगर आप यह वीडियो लास्ट तक अंत तक कर लेते हैं, झाड़ू के वह उपाय सीख लेते हैं जो आपको हम बताने जा रहे हैं, निश्चित रूप से आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा, जिससे आपके जीवन कल में आपको धन संबंधित कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। आपके जीवन कल से गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट, दिक्कत है वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ आपके घर पर धन का आगमन शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके लिए धन के सारे रास्ते खुला जाएंगे। आपके जीवन कल में आकस्मिक धन की आपको प्रताप होगी और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएगी। तो दोस्तों, कुछ चीज जिनका आपको ध्यान रखना होगा झाड़ू को लेकर, वह हम आपको बताने जा रहे हैं। तो देखिए, बहुत पहले जो बात है, जो सबसे पहले नियम है झाड़ू को लेकर के, यह नियम है कि कभी भी घर की झाड़ू को अपनी नजरों के सामने मत आने दे। देखिए, इस बात को समझ लीजिए कि झाड़ू को घर में रखते हो चाहे ऑन फेस में रखते हो, कभी भी अपनी आंखों के सामने झाड़ू को ना आने दे, ना किसी बाहरी व्यक्ति के सामने आने दे। झाड़ू को ऐसी जगह छुपा करके रखें जो आपकी आंखों के सामने ना हो। मतलब एक दो बार देखना तो ठीक है।
लेकिन बार बार अगर झाड़ू पर आपकी नजर पड़ रही है तो बहुत ही अशुभ है। और कहानी कोई व्यक्ति घर का हो या बाहर का है, जो बाहर के बाहरी लोग हैं वह आपके घर की झाड़ू को देखते हैं तो यह बहुत ही अशुभ माना गया। इसलिए आपको झाड़ू को ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहां पर किसी की भी नजर ना पड़े। दूसरा नियम यह कहता है कि कभी भी हमें पुरानी झाड़ू का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, देखा गया है कई लोग आलस में पुरानी झाड़ू का प्रयोग करते रहते हैं, इससे साफ सफाई करते रहते हैं। वास्तुशास्त्र के हिसाब से यह बहुत ही ज्यादा अशुभ है। ऑन फिश हो या घर हो, कभी भी टूटी झाड़ू का इस्तेमाल करके हमें घर की साफ सफाई नहीं करना चाहिए। इससे हमारे घर पर परेशानियां आई हैं, करते हैं आई हैं। हम कोई भी कार्य शुरू करते हैं उसमें लगातार बड़ा आना शुरू हो जाती है। तीसरा नियम यह कहता है कि झाड़ू कभी भी खड़ी नहीं रखती चाहिए, यह बहुत ही ज्यादा अपशगुन होता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, झाड़ू को कभी करके नहीं रखना चाहिए, झाड़ू को हमेशा लेट करके रखना चाहिए। चौथ शाम के वक्त कभी भी घर में झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति झाड़ू शाम को लगता है तो मां के चलिए उसे व्यक्ति के घर में माता लक्ष्मी जी कभी वास करनी नहीं आएगी, माता लक्ष्मी उससे रुष्ट हो जाएगी। पांचवा नियम यह है दोस्तों की झाड़ू को लेकर आपको यह ध्यान रखना होगा, झाड़ू को आप कभी भी लेंगे मत, आपका पांव कभी भी झाड़ू से ना छुए। यह बहुत ही ज्यादा अशुभ है, क्योंकि हमने आपको पहले बता दिया है कि झाड़ू माता लक्ष्मी जी का प्रतीक होता है और झाड़ू को लेकर माता लक्ष्मी जी से बहुत ज्यादा तात्पर्य जोड़े जाते हैं। तो कभी भी झाड़ू से अपना पांव लांघे नहीं, झाड़ू के ऊपर से कभी भी गुजरिएगा मत। बातें आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखती होगी। छठ नियम यह कहता है, कभी भी झाड़ू को गंदगी वाली जगह पर नहीं रखना चाहिए। मतलब ना बाथरूम के बगल में रखना चाहिए, ना शौचालय के बगल में रखना चाहिए। ऐसा अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से दोस्तों माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो जाएंगे। दोस्तों, अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं इस बात का जरा विशेष करके आप ध्यान रखिएगा। झाड़ू को अगर आप धोते हैं तो स्वच्छ जल और एकदम साफ सुथरे पानी से धोए, कभी भी किसी गंदे पानी से अपनी झाड़ू को मत धोइएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको घर पाप लगता है। तो दोस्तों, अभी तक हमने आपको झाड़ू को लेकर वह नियम बताए हैं जो आपका जानना जरूरी था कि आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए झाड़ू को लेकर के। अब आपको हम वो नियम बताने जा रहे हैं कि झाड़ू को लेकर के आपको ऐसे कौन से प्रयोग करने चाहिए जिससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिले और आपके जीवन कल में धन का आगमन बहुत तेजी से हो जाए। हम आपको नियम बताएं उससे पहले आपसे निवेदन था दोस्त की अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, पहले जाकर के आप वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर सकारात्मक शक्तियां का वास रहे, आप चाहते हैं कि आपके घर में कभी भी कोई नकारात्मक शक्ति ना रहे, तो ध्यान रखिएगा, जैसे सूर्य उदय होता है तो तुरंत ही झाड़ू लगा दीजिए। ये बहुत ही शुभ माना गया है। यह हम आपको स्टार्टिंग में ही बता चुके थे। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग शुक्रवार के दिन झाड़ू लगा रहे हैं तो घर के मुख्य द्वारा पर थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके झाड़ू लगाएगी। यह बहुत ही शुभ है। अगर आप सूर्योदय के बाद शुक्रवार के दिन थोड़ा सा सेंधा नमक घर के मुख्य द्वारा पर डालकर लगाते हैं तो इससे माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो जाती है। दूसरा माना गया है, अगर आप कभी भी झाड़ू खरीदने जा रहे हैं तो शनिवार के दिन झाड़ू खरीदने के लिए सबसे ज्यादा शुभ दिन माना गया है। अगर शनिवार के दिन झाड़ू खरीद चिल्लाते हैं तो वास्तुशास्त्र के हिसाब से यह बहुत ही ज्यादा शुभ है। तीसरा ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपके घर की झाड़ू है उसको आप लोग पश्चिम दिशा में रखें। अगर आप लोग घर की झाड़ू को पश्चिम दिशा में रखते हैं तो आपके घर में सकारात्मक शक्तियां का वास रहेगा। आपको भौतिक सुखों की प्रताप होगी, आपको बैकुंठ की प्रताप होगी और आप भी जो भी कार्य करेंगे उसे कार्य में आपको सफलता ही मिलेगी। और अगर आप झाड़ू को उत्तर दिशा में अपने घर में रखते हैं तो मां के चलिए धन संबंधित जितने भी आप निर्णय लेंगे उससे आपको फायदा ही होगा। धन का आगमन आपके जीवन में बहुत तेजी से हो जाएगा। आपके जीवन कल से धन संबंधित जितनी भी परेशानियां हैं वह चली जाएगी। अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं वह बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। और अभी तक अपने वीडियो लाइक नहीं किया है, कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, होता क्या है कि एक बात कही गई है कि अगर आपको झाड़ू सपना में दिखती है, है तो यह बहुत ही ज्यादा शुभ है, लेकिन किस तरीके से बहुत शुभ है या आप जान लीजिए। अगर आप सपना में देख रहे हैं कि आप झाड़ू लगा रहे हैं तो यह अशुभ माना गया है। अब आपको सावधान होने की जरूर है। मां लीजिए, आप कोई प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं, पैसे का निवेश करने जा रहे हैं शेयर मार्केट में या किसी भी जगह, अब आपको सावधान होना चाहिए। ऐसी जगह पर पैसा मत लगाइए जहां पर 50-50 का चेस है। दोस्तों, इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा। दूसरा, अगर आप सपना में यह देखते हैं कि आप मंदिर में झाड़ू लगा रहे हैं तो मां के चलिए अब आपके जो कठिनाई वाले दिन थे वह चले जाएंगे, आपके कष्ट वाले जो दिन थे वह खत्म हो जाएंगे और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगे। यह बहुत ही ज्यादा शुभ बताया गया है। अब मान लीजिए आप सपना में यह देखते हैं कि आपके घर का व्यक्ति झाड़ू लगा रहा है तो यह उसके लिए बहुत शुभ संकेत है मां के चलिए कि आपका जन वाला व्यक्ति जो आपके सपना में झाड़ू ए रहा है उसका समय अच्छा आने वाला है। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसी बातें हैं झाड़ू को लेकर जो आपका जानना जरूरी था। अब आपको हम एक प्रयोग बता देते हैं।
अगर आप इस प्रयोग को करते हैं, इस उपाय को करते हैं, तो आपके जीवन में धन का आगमन बहुत तेज हो जाएगा। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी का दिन होता है। इस दिन किया गया उपाय कभी खाली नहीं जाता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह उपाय है पांच शुक्रवार का यह उपाय अगर आप करेंगे तो माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा। आपको करना यह है कि एक शुक्रवार को, मतलब पहले शुक्रवार से जब यह आप उपाय करने जा रहे हैं, उससे पहले आप तामसिक भजन खाना छोड़ दीजिएगा। तामसिक से मतलब है शराब, मदिरा, नॉनवेज, इन सब चीजों को बिल्कुल त्याग दीजिएगा, वरना आपकी यह पूजा संपन्न नहीं मनी जाएगी। आपको माता लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं मिलेगा। आपको करना सिर्फ यह है कि पांच शुक्रवार आपको किसी भी झाड़ू के नीचे, जो घर की झाड़ू है, उसके नीचे दो लौंग ढाबा देनी है और एक काली मिर्च देनी है। इसको पहले शुक्रवार के बाद दूसरे शुक्रवार को किसी भी लाल कपड़े में रख देना है। फिर ऐसे लगातार आप जितने भी शुक्रवार आप इलायची और यह लौंग ढाबा रहे हैं, ऐसा लगातार आप जितनी भी शुक्रवार आप इलायची और ये लौंग को दबाते जा रहे हैं, इसको लाल कपड़े में रख ले जाइए और इसको मौली धागे से बंद करके अपनी अलमारी में रख दीजिए। उसको वहीं पर पड़े रहने दीजिए और दिवाली के समय इसको निकाल करके किसी भी बाटी नदी में बहा दीजिएगा। दोस्तों, दिवाली तक आपके पास पैसे आने के रास्ते।